असकार वन इंडिया हिंदी में आपका सुभागत है कोरोना वाइरस के चलते देश में 25 मार्च को लॉकडाउन का ऐलान किया गया था तक्रीबन दो महीने के लॉकडाउन के बाद चरनवद्ध तरीके से अनलोक की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा रहा है अब अनलोक 3 की मियाद 31 अगस्त को खत्म हो रही है ऐसे में सरकार एक बार फिर से अनलोक 4 का एलान कर सकती है जिसमें कुछ और रियायत दी जा सकती है हलागी मौजूदा गाइडलाइन में तकरीबन सभी सेवाओं को बाहल कर दिया गया है लेकिन अभी भी सेक्शनिक संस्थान, स्कूल, कॉलेज, शौपिंग मॉल, सिनेमा हॉल और थियाटर को लेकर सरकार ने किसी तरह की रियायत नहीं दी है लेहाजा लोगों को उम्मीद है कि इस बार के अनलोक में इन छेतरों में छूट दी जा सकती है गौर्तलब है कि 5 महीने से स्कूलों के बंद होने से छातरों की पढ़ाई का काफी नुकसान हो रहा है हला कि कई स्कूल, कॉलेज, ऑनलाइन क्लासेस चला रहे हैं लेकिन लोग इससे संतुष्ट नहीं है लोगों को उम्मीद थी कि 15 अगस्त से स्कूल और कॉलेज को खोलने की अनुमती दी जा सकती है लेकिन बाद में सरकार की ओर से निर्देश जारी किया गया कि इसको लेकर 31 अगस्त के बाद फैसला लिया जाएगा और तब तक सभी स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे दरसल कोरोना संक्रमन के मामले पिछले कुछ दिनों से काफी तेजी से बढ़ रहे हैं पिछले 16 दिनों की बात करें तो संक्रमन 20 लाख नए संक्रमन के मामले सामने आए हैं और हर रोज 60,000 से अधिक मामले सामने आ रहे हैं ऐसे में सरकार जल्दबाजी में स्कूलों को खोलने का कोई फैसला नहीं लेना चाहती है सिक्षा मंत्राले ने पहले ही साफ किया है कि वो जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं लेंगे अलगी अब लोग कयास लगा रहे हैं कि सितंबर में अनलॉक 4 की गाइडलाइन्स में स्कूलों को खोले जाने को लेकर गाइडलाइन्स जारी की जा सकती है अनलोक के साथ अगर स्कूल कॉलेज खुलते हैं तो ये राज्य सरकार की जिम्मदारी होगी कि वो किस प्रकार के दिशानिर्देश और नियम लागू करती है ताकि बच्चे वाइरस के संक्रमंट से पूरी तरह से सुरक्षित रहे कोरोना संकट के दोर में बच्चों में सोशल डिस्टेंसिंग को बनाये रखना भी स्कूल और सरकार के लिए एक बड़ी चुनाती होगी रिपोर्ट के अनुसार सरकार सोशल डिस्टेंसिंग और अन्य नियमों के साथ सिनेमा हॉल और थेटर को खोलने की अनुमती दे सकती है सितंबर के पहले दो हफ्तों में मेट्रो सेवा को भी ट्राल के तौर पर खोलने पर विचार किया जा रहा है संबह है कि प्रती कोच में 50 लोगों को यात्रा करने की अनुमती के साथ मेट्रो सेवा को फिर से शुरू किया जा सकता है हलागि इसमें सिर्फ जरूरी सेवा में जुड़े लोगों को यात्रा करने की ही अनुमती होगी इस खबर में फिलाल इतना ही